नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel GS dot Educare में। मित्रों, आज हम बात कर रहे हैं polity की। polity में आज मेरा सातवां सेशन है और आज हम उन सभी क्वेश्चंस का बात करें। एक्चुअली आज क्वेश्चन नहीं, आज जितने भी अनुच्छेद हैं ना हमारे संविधान में, हम सारे अनुच्छेद को एक जगह कलेक्ट किए हैं और एक जगह पीडीएफ बना के इसको जो है इसका हम डिस्क्राइब कर रहे हैं। तो आज का जो सेशन है ये बहुत महत्वपूर्ण है, तो इसका हर एक एक चीज़ देखें, क्योंकि हम एक एक अनुच्छेद के बारे में बात करेंगे। तो चूँकि हम अनुच्छेद, जितने भी अनुच्छेद हैं तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, हम उन सारे को दो पार्ट में किए हैं, दो वीडियो आएगा उसका, और ये दो वीडियो में आप सारे के सारे अनुच्छेद आप देख लेंगे और जितने भी इंपॉर्टेंट अनुच्छेद हैं उनको जरूर याद कर लें। हालांकि एग्जाम के दृष्टिकोण से तो सभी महत्वपूर्ण हैं, लेकिन एग्जाम्स में कुछ ऐसे आर्टिकल्स हैं जो कि बार बार पूछे जाते हैं। तो मैं एक समरी बना के लाया हूँ कि सारे आर्टिकल को एक ही जगह, तो ताकि आप इसको विशेष तौर से देख लें और सारे अनुच्छेद जो इंपॉर्टेंट हैं या फिर जो आपको याद करने लायक हैं सभी याद कर लें, क्योंकि एग्जाम में तो सारे पूछे जाते हैं लेकिन कुछ महत्वपूर्ण है, तो सारे को मैं एक बार यहाँ पे प्रेजेंट कर रहा हूँ और आप इसको देख लें कि जैसे बात है कि अनुच्छेद एक, अनुच्छेद एक में क्या कहा गया है कि संघ का नाम और राज्य का क्षेत्र, ठीक है ना, संघ का नाम क्या होगा और उसका राज्य क्षेत्र क्या होगा। दूसरे में बात कही अनुच्छेद दो में कि नए राज्यों का प्रवेश या स्थापन, प्रवेश का मतलब कि एक राज्य दूसरे राज्य में मिला दिया जाए या फिर नया राज्य बनाया जाए, तो अनुच्छेद दो में इसका वर्णन है। अनुच्छेद तीन की बात कर रहे हैं तो नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन, कि जैसे जो नए राज्य का निर्माण है वो हो सकता है, उनके राज्य क्षेत्रों में विस्तार हो सकता है, सीमाओं का ना, सीमाओं में परिवर्तन हो सकता है या उनके नाम में भी परिवर्तन हो सकता है। अनुच्छेद तीन में चलिए तो हम डिस्क्राइब क्या एक्चुअली सब लिखा हुआ है इसमें, तो मैं फटाफट पढ़ देता हूँ तो आप इसको देख लें एक बार। कि जैसे अनुच्छेद पाँच में संविधान के प्रारंभ के समय नागरिकता की बात किया गया है, ठीक है ना। अनुच्छेद चौदह में विधि के समक्ष समानता का अधिकार की बात किया गया है। अनुच्छेद पंद्रह में मूल धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध किया गया है, ठीक है, पंद्रह तक हो गया। फिर इसके बाद अनुच्छेद सोलह है कि लोक नियोजन के विषयों में अवसर की समानता की बात की गई है। अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता का अंत, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये चूँकि जो इम्पोर्टेंट है मैं बहुत ज़्यादा मैं उसको जो है आ, लगा दे रहा हूँ। अनुच्छेद अठारह उपाधियों का अंत वेरी इंपॉर्टेंट है ये। अनुच्छेद उन्नीस वाक्य स्वतंत्रता आदि विषय कुछ अधिकारों का संरक्षण, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी उन्नीस, ठीक है ना। अनुच्छेद बीस अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। अनुच्छेद इक्कीस प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण, वेरी इंपॉर्टेंट। ये सभी आपको चौदह से लेके इक्कीस तक ये सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट की बात करता हूँ। नेक्स्ट है आपका इक्कीस, इक्कीस का की बात करता है। देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है कि छः से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान, ठीक है ना। जो हमारे छः से लेकर और चौदह वर्ष तक जितने भी बच्चे बच्चियाँ हैं, बालक हैं, उन सभी को निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान है और ये अधिकार दिया गया है इसमें, ठीक है ना। <coughs> बाईस की बात करें, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध के संरक्षण की बात कर रहा है। अनुच्छेद तेईस की बात कर रहा है, मानव दुर्भा दुर्या दुर्व्यापार है इसका मतलब दुर्व्यवहार है, ठीक है ना, एवं बलात्श्रम का प्रतिषेध, मतलब जो बच्चे होते हैं छोटे बच्चे, उनका जो है शोषण किया जाता है या फिर उनको जो चौदह वर्ष से कम के बच्चे हैं उनको काम पे लगा दिया जाता है, तो ये बात उन की गई है उसमें। अनुच्छेद चौबीस की बात कर रहा है, कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। देखिए वही बात ये भी है उसी में कि उनमें बिल्कुल निषेध होना चाहिए। जो कारखाने कल कारखाने उसमें जो बालक हैं, ठीक है ना, जो बड़े नहीं हुए हैं, जो वयस्क नहीं, वयस्क से छोटे जो बालक हैं उनको कारखानों में काम करने पर प्रतिषेध है। अनुच्छेद 25 की बात कर रहा है, अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से सामने आचरण और प्रचार की स्वतंत्रता की बात कर रहे हैं। अनुच्छेद उनतीस में अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण। देखिए अल्पसंख्यक शब्द जो होता है ये हम सिर्फ माइनॉरिटी का मतलब क्या होता है, ऐसा नहीं कि नहीं हमारे यहाँ पे मुस्लिम, माइनॉरिटी वो शब्द है कि जहाँ पे जो भी धर्म बहुत ही कम परसेंटेज में पाए जाते हैं वो माइनॉरिटी में काउंट होते हैं, ठीक है ना। अनुच्छेद बत्तीस का संवैधानिक उपचारों का अधिकार की बात किया गया है। अनुच्छेद उनतालीस राज्य द्वारा अनुसरणीय कुछ नीति तत्व की बात किया गया है। देखिए सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें अनुच्छेद 21 तो बार बार पूछा जाता है, इसको आप बिल्कुल ध्यान से देख लीजिएगा। नेक्स्ट की बात करता है ये है, ठीक है, हमारा बत्तीस तक हो गया था, संवैधानिक उपचारों का अधिकार हो गया था। थर्टी नाइन राज्य द्वारा अनुसरणीय कुछ नीति तत्व ये भी हो गया था। अनुच्छेद उनतालीस क की बात करें, देखिए उनतालीस क, ठीक है ना, समान न्याय तथा निःशुल्क विधिक सहायता की बात कर रहा है। अनुच्छेद चालीस, देखिए बहुत बार पूछा गया अनुच्छेद चालीस, ग्राम पंचायत की स्थापना का प्रावधान किया गया है। इकतालीस में कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार की बात किया गया है। अनुच्छेद चौवालीस में नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता, ठीक है ना, यूनिफॉर्म सिविल कोड का प्रावधान किया गया। ये जितने भी मैं बता रहा हूँ ना, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप बिल्कुल सब देख लीजिएगा इसको जो है। नेक्स्ट की बात कर रहा है, देखिए नेक्स्ट की बात कर रहा है क्वेश्चन ये 45 अनुच्छेद 45 कि छह वर्ष से कम आयु के बच्चों की बाल्यावस्था की देखभाल और शिक्षा के लिए प्रावधान प्रावधान की बात किया गया, ठीक है ना, जो छह वर्ष से कम के बच्चे हैं। अड़तालीस का देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है अनुच्छेद अड़तालीस का, पर्यावरण का संरक्षण और संवर्धन एवं वन तथा वन्य जीवों की रक्षा की बात किया गया है, ठीक है ना, पर्यावरण संरक्षण की बात कर रहा है इसमें, जीव जंतुओं की बात कर रहा है। अनुच्छेद पचास कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण अलग की बात कर रहा है, कार्यपालिका और न्यायपालिका का अलग। अनुच्छेद इक्यावन अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि, अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट मूल कर्तव्य, ठीक है ना, फिफ्टी वन का की बात कर रहा है, ठीक है ना, क्या है भैया, ये ये देखिए 51 का तो ये तो बाद में चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया, ठीक है ना। पहले ये जब संविधान बना था शुरू में तो ये शब्द नहीं जोड़े थे, बाद में जोड़ा गया, यानी संविधान संशोधन किया गया, ठीक है। बावन की मैं बात करता हूँ, बावन की बात करता हूँ, अनुच्छेद बावन भारत का राष्ट्रपति। देखिए देखिए राष्ट्रपति का जब चुनाव होता है ना तो उसके तमाम प्रक्रिया होती है, उन प्रक्रिया में हर एक अनुच्छेद का वर्णन है, हर एक अनुच्छेद के अंतर्गत होता है। तो राष्ट्रपति का देखिए बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है राष्ट्रपति से, तो एक चीज़ बिल्कुल देखिए स्पष्ट जान लीजिए कि इसमें मैं सारे वर्णन किया हूँ कि क्या क्या है, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं अनुच्छेद बावन से। चलिए देखिए अनुच्छेद बावन से क्या है कि भारत का राष्ट्रपति यानी भारत का एक राष्ट्रपति होगा जिसका वर्णन अनुच्छेद बावन में दिया गया है। अनुच्छेद पचपन में कि राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति एकल संक्रमणीय विधि होती है ना, तो उसमें कैसे कैसे क्या होता है, तो अनुच्छेद पचपन में दिया गया। अनुच्छेद सत्तावन में पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता की बात किया गया। अनुच्छेद अट्ठावन में राष्ट्रपति पद की योग्यता की बात किया गया है। अनुच्छेद साठ में राष्ट्रपति द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान, शपथ की बात किया गया, ओथ जो लेते हैं ना राष्ट्रपति चुनाव में जीतने के बाद जो हम जब हम शपथ की बात करते हैं तो अनुच्छेद साठ में है। अनुच्छेद इकसठ देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। अनुच्छेद इकसठ क्या है कि भैया राष्ट्रपति पर चलाए जाने वाले चलाए जाने वाली महाभियोग की प्रक्रिया की बात किया है, ठीक है ना। जो राष्ट्रपति पे, क्योंकि राष्ट्रपति कैसे हटा दिया जा हटाया जा सकता है, ऐसे तो हटाया नहीं जा सकता, तो महाभियोग उस पर चलता है, तो महाभियोग का जो वर्णन अनुच्छेद इकसठ में है। चलिए अनुच्छेद छाछठ में क्या है, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन। देखिए राष्ट्रपति के बाद अब उपराष्ट्रपति की बात कर रहा है, ठीक है ना। तो राष्ट्र उपराष्ट्रपति का निर्वाचन अनुच्छेद छाछठ में। अनुच्छेद सत्तर में क्या है, अन्य आकस्मिकताओं में राष्ट्रपति के कृत्यों का निर्वहन की बात किया है। अनुच्छेद बहत्तर राष्ट्रपति द्वारा क्षमादान, पार्डन्स की शक्ति, जैसे जो हमारे यहाँ अपराधी होते हैं या फिर जैसे उनको मृत्युदंड की सज़ा मिल जाती है या फिर <clears throat> उनको उम्र कैद के, तो जो मृत्युदंड की सज़ा होती है उसको राष्ट्रपति क्या करता है, क्षमा करके उम्र कैद में परिवर्तित कर सकता है। तो राष्ट्रपति के पास ये पावर है कि वो कुछ भी कर सकता है, क्षमा किसी अपराधी को क्षमा भी दान कर सकता है, ठीक है। तो चलिए अनुच्छेद चौदह की बात करता है, राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए जो है क्या है, ये देखिए एक मंत्री परिषद होती है, जो हमारे यहाँ मंत्री परिषद होती है वो राष्ट्रपति को क्या करती है, सलाह देती है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट की मैं बात करता हूँ <coughs> अनुच्छेद पचहत्तर की। क्या है भैया, अनुच्छेद पचहत्तर एक, प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर करेगा। बात समझ में आ गई कि जो प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है वो तो राष्ट्रपति करेगा, पचहत्तर एक में क में दिया गया यानी एक में दिया गया, लेकिन बाकी जो कैबिनेट मंत्री होते हैं उनकी जो नियुक्ति होती है राष्ट्रपति तो करता है लेकिन प्रधानमंत्री की सलाह पर करेगा, ठीक है ना। अनुच्छेद छिहत्तर देखिए भारत का महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल जो होता है वो अनुच्छेद छिहत्तर में दिया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछता है। अनुच्छेद 79 संसद के गठन का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 80 राज्यसभा की संरचना, देखिए बहुत बार पूछा गया राज्यसभा की, ठीक है ना।
अनुच्छेद इक्यासी लोकसभा की संरचना, देखिए दोनों अगल बगल है, राज्यसभा की संरचना और लोकसभा के मिलान में देता है हमेशा। अनुच्छेद तिरासी एक की बात करता है, राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, ठीक है ना, क्योंकि राज्यसभा क्या होती है, कभी भंग नहीं होती। लोकसभा तो पाँच साल बाद भंग हो जाती है, लेकिन राज्यसभा कभी नहीं भंग होती, इसीलिए उसका जो वर्णन है अनुच्छेद तिरासी एक में दिया गया। अनुच्छेद चौरासी में संसद की सदस्यता के लिए अर्हता यानी योग्यता क्या होगी, संसद में आप सदस्य चुने जाएँगे तो उसकी योग्यता क्या होनी चाहिए चुनाव लड़ने के लिए, ठीक है ना, या संसद का मतलब राज्यसभा और लोकसभा दोनों की बात कर रहा है। अनुच्छेद पचासी संसद के सत्र, सत्रावसान और विघटन की बात किया गया है, ठीक है। अब <coughs> एट्टी फाइव, एट्टी फाइव में क्या किया गया है, देखिए एटी फाइव में क्या किया गया है कि ये तो हमने बता दिया कि विघटन के बाद हंड्रेड, हंड्रेड एक, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लोकसभा अध्यक्ष द्वारा अपने निर्णायक मत का प्रयोग, ठीक है ना। देखिए लोकसभा का अध्यक्ष जो होता है वो तो चुन मतलब वोट दे सकता है, लेकिन कब दे सकता है कि जब दोनों पक्ष बराबर हों, यानी टाई का मैटर हो, तब अपना क्या वो निर्णायक मत देता है लोकसभा अध्यक्ष। ये बार बार पूछा गया, ठीक है ना, कि लोकसभा अध्यक्ष अपना मत या अपना वोट कब दे सकता है, तो वो क्या करता है, जब टाई हो जाता है, जब पक्ष विपक्ष दोनों के वोट क्या होते हैं बराबर हो जाते हैं, तो उस समय निर्णायक मत जो डिसीजन मेकर वाला बात होती है वो वोट देता है हमारा कौन, लोकसभा अध्यक्ष। 108 की बात कर रहा है, कुछ दशाओं में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, जैसे संयुक्त बैठक बुलाती है उनके अर्थ कौन करता है, राष्ट्रपति, ठीक है ना। दोनों संयुक्त बैठक की जो <clears throat> अध्यक्षता कर, दो संयुक्त बैठक की जो अध्यक्षता करते हैं या फिर जो संबोधित करता है, अध्यक्षता नहीं संबोधन करना, तो कौन करता है, राष्ट्रपति। तो किस अनुच्छेद के तहत दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक बुलाई जाती है, तो अनुच्छेद 108 के तहत। 109 में धन विधेयक के संबंध में निषेध प्रक्रिया कि धन विधेयक है कि नहीं है। अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा दिया गया है कि क्या-क्या होना चाहिए। अनुच्छेद 111 में सदन के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक को राष्ट्रपति द्वारा अनुमति, ठीक है ना, कोई भी बिल लाया जाता है और सदन के दोनों सदनों में अगर पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति उसको अनुमति देता है, तो किस अनुच्छेद के तहत, 111 के तहत कि ये बिल बन गया, ठीक है ना। नेक्स्ट, नेक्स्ट की बात करता हूँ अनुच्छेद 112 की। 112 में कि वार्षिक वित्तीय वितरण की बात कर रहा है। 170 में वित्तीय विधेयकों के बारे में विशेष उपबंध की बात कर रहा है, ये बहुत बार पूछा गया इसको भी। 122 में न्यायालय द्वारा संसद की कार्रवाई की जांच न किया जाना, ठीक है ना, न्यायालयों द्वारा संसद की कार्रवाइयों की जांच न किया जाना, ये अनुच्छेद 122 में है, ये काफ़ी बार पूछा गया है। 123 देखिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, संसद के शीतकालीन के अध्यादेश प्रख्याति, मैंने सब मिला जुला के कि अध्यादेश जारी करना, क्योंकि ये तो परिभाषा पूरा दिया गया है। आप जान लीजिए कि राष्ट्रपति की शक्ति होती है कि राष्ट्रपति क्या करता है, अध्यादेश जारी करता है। वन टू थ्री अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश जारी करता है राष्ट्रपति, ठीक है ना। यानी कि जब भी कोई, जब संसद होती है कि शीतकालीन या फिर उस कोई भी सत्र नहीं चलता है, उसमें कोई कानून बनाना होता है, तो उस समय क्या करता है कि राष्ट्रपति अध्यादेश लागू कर देता है और अध्यादेश के द्वारा क्या करता है, नियम बना देता है। और जब संसद फिर सत्रावसान जो चालू होता है तब उसमें वो बिल पारित होता है, लेकिन तब तक के लिए नियम तुरंत बनाना हो तो अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश के द्वारा राष्ट्रपति के पास ये शक्ति है। अनुच्छेद 124 की बात करता है उच्चतम न्यायालय, उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन, यानी सुप्रीम कोर्ट की बात कर रहा है, ठीक है ना, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना या उनके गठन की बात कर रहा है। एक सौ उनतीस में बात कर रहा है उच्चतम न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होगा, ठीक है ना, सुप्रीम कोर्ट की बात कर रहा है। एक सौ सैंतीस में उच्चतम न्यायालय के पुनर्विलोकन रिव्यू की शक्ति की बात कर रहा है अनुच्छेद एक सौ सैंतीस में। अनुच्छेद 143 में उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने के राष्ट्रपति की शक्ति, यानी राष्ट्रपति क्या करता है कि सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है, ठीक है ना, मानना ना मानना तो इसके ऊपर है, लेकिन सलाह एक बार ले सकता है सुप्रीम कोर्ट से, कौन, राष्ट्रपति। चलिए फिर बात करते हैं हम <coughs> 148 की कि भारत का नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक, ठीक है ना, कैग की बात कर रहा है, C A G control and audit general की बात कर रहा है अनुच्छेद 148 के तहत, ठीक है ना। अब देखिए राज्यपाल की नियुक्ति की बात करता है, जो स्टेट में हमारे राष्ट्रपति के द्वारा राज्यपाल नियुक्त कर, किए जाते हैं, तो अनुच्छेद 155 के तहत, ठीक है ना, राज्यपाल की नियुक्ति होती है। 161 में क्षमा आदि की और कुछ मामलों में दंडादेश की निलंबन, परिहार या लघुकरण की राज्यपाल की शक्ति, यानी कुछ दशाओं में राज्यपाल के पास भी शक्ति होती है कि वो क्या करता है कि क्षमादान दे सकता है या किसी भी सज़ा को कम कर सकता है, ठीक है ना। एक सौ चौंसठ का एक की बात करता है राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति और मुख्यमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति। देखिए मुख्यमंत्री की नियुक्ति तो राज्यपाल करता है, लेकिन बाकी जो मंत्री होते हैं उनकी नियुक्ति मुख्यमंत्री की सलाह पर करता है कौन, राज्यपाल, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ एक के तहत करता है, ठीक है ना। अब देखिए राज्य का महाधिवक्ता की बात कर रहा है, जैसे देश में हमारा अटॉर्नी जनरल था वैसे राज्य में भी होता है राज्य का महाधिवक्ता जिसको हम बोलते हैं, अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के तहत राज्य का महाधि-, महाधिवक्ता नियुक्त होता है। 169 की बात कर रहा है राज्यों में विधान परिषदों का उत्साधन या सृजन की बात कर रहा है, ठीक है ना, विधान परिषद की बात कर रहा है 169 में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की, अब चलिए देखिए अब बाकी इसके बाद का जो भी अनुच्छेद है मैं दूसरे वीडियो में लाऊँगा, तो अब तक के लिए आप इसमें से देख लीजिए, हालाँकि सब इंपॉर्टेंट है, सब आप इसको राइट डाउन कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, क्योंकि मिलान में polity में कम से कम पाँच सात क्वेश्चन तो एकदम बिल्कुल आते हैं इसे। और ओवरऑल अगर हम देखें तो जो अनुच्छेद से रिलेटेड क्वेश्चन है, अगर यूपी पीसीएस की बात किया जाए, अन्य एग्जाम्स की बात किया जाए, तो जो polity से रिलेटेड लगभग लगभग पंद्रह सोलह अठारह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसमें पाँच छः क्वेश्चन अनुच्छेद से जरूर आते हैं, ठीक है। तो आप इनको देख लीजिएगा। आप चैनल पर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है G S dot educare, E D U C A R E, ठीक है ना मित्रों। तो thank you, thank you so much.